गलतिना 29 सगस्त को शद्धे आचार बार्कुषी जी महाराज का आगमन र्याजिस्थान प्रांत के करोनी जिले में हुआ जहां आचार जी के पावन करकमलों से गौसन रक्षन, संबर्धन वा अनुसंधान केंद्र इस्थावत करने की योजना की नेव रखी गए पूजी योग्रिशी स्वामी रामदेव जी महाराज के निजी सचिव श्री अजय आरेजी के अथक प्रयासों के पर्लाम सुरूप इस्थावित होने वाले इस अनुसंधान केंद्र के लिए अगरवाल समाच के लोगों ने 360 बीगा भूमी पतन जली योग्रीट को प्रदान की जिसके स्थापना से किसानों वब पशुपालकों का जीवन सम्रिद बनेगा तथा स्थानी लोगों को रोजगार व आयके अनेक अवसर प्राप्त होंगे इस करेक्टर में उपस्थित शर्धे आचार बालकृष्ण जी भाराज, दाजिस्थान प्रांत के लुकायुक एसेस कोठारी, सीकर के सांसद स्वामी सुमेईदानंद सरस्वती जी, दौलपूर से सांसद मनुज राजोरिया, श्री अजे आरे जी, पतन जली के सहयोगीग वशासन प्रशासन के लोग तथा अंगनमानी लोगों का भव्य स्वागत्ति आ गया। करेक्टम से पूर्व सब में भव्य हवन वव्रिक्षा रुपण में भी हिस्सा लिया। आए देखते हैं इस करेक्टम के मुख्य मुख्य अंश। मैं आपको बहुत ही आदर के साथ आपके उद्वोदन के हितु आमन्तित करता हूँ। हम सब के लोग प्रिय है सांसद डॉक्टर मनोज राजोरिया जी आधि मदन मोहन जी के इस पावन धर्थी पर और केला मिया के आश्यवाद के तले हम सब को आश्यवाद सम्रदी सुख की कामना हे तूँ। यहां विशाल रक्षा रोपन कारिकम में आज पधारे परम सेद्य आचारे श्री बालकर्ष्ण माराज जी मैं करोली धोल पुर सांसद होने के नाते सबसे पहले तो यहां पधारे सभी अतित्यों का बहुत तहे दिल से हारदिक स्वागत करता हूँ। हम समने कभी नाम सुनाता है स्वामी राम देउजी का और आचार ये बालकर्ष्ण जी का लेकिन कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारी धर्थी पर आचारे स्वाम आचारे बालकर्ष्ण जी भी पदा रहेंगे और स्वामी राम देउजी का भी हमारे आग्मन होगा। करोली की धरती बड़ी पवित्र धरती रही है लेकिन आज जिस यग के साथ में जिस यग की आहुती आज ऐसी महान विबुतों ने आचारे बाल कृष्ण जी के साथ में यादी है और सभी शदालू यहां पदा रहे हैं तो मैं सोचता हूँ कि जिस काम की उमीद हमने की थी एक करोली की धरती उमीद कर रहे थी कि एक संथ के पैर यहां पढ़ेंगे आचारे बाल कृष्ण जी के स्वामी राम दियो जी के पैर यहां पढ़ेंगे तो मैं सोचता हूँ कि हमारे करोली की धर्ती को बहुत उनती बहुत प्रगती होगी और जिस उम्मीद से करोली की जनता देख रही थी कि यहाँ पर पतंजली जल्द ही सारे अपने कारिया शुरू करेंगे अभी आचारी से बात कर रहे थे आचारी जी बड़ी अच्छी भावना से कह रहे थे कि जल्द से जल्द हम और आगे काम करेंगे और जिस तरीके से इनकों ने हरिद्वार में अपना आश्रम बनाया है जिस तरीके से बड़ी तरह तरह के को रोजगार दिया है और आश्रम इनी रोजगार इनी सबसे बड़ी बात है कि देश बक्ति की भावना के साथ प्रते एक व्यक्ति में राश्ट बक्ति की भावना को किस तरीके से जागरत किया जा सकता है ये काम किसी से सीखा जा सकता है तो मैं सोचता हूं इन से सीखा जा स करता है जिस तरीके से पूरे देश ब्रेश्ट चार के किलाब साम Garamdao जी ने आचारे बाल किस्णिसी ने और इनकी पूरी टीम ने पूरे देश में एक मुहीम चलाई थी और उस मुहीम से ब्रेश्टा चारी सरकार को काड़ फैकर नरेंदर मोदी की सरकार को स्थापना करने में मैं पूर्ण योगतान किसी नहीं दिया था तो आज वो सभी महनुबावाज हमारे बीच में यहां वराजमान है ऐसी सक्षियत उनके परिवार के सभी सयोगों को भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ और उनकी जो कारी शक्ती है उनकी जो टीम है उनका मागदशन और राष्ट प्रेम है मैं सोचता हूँ कि आज करोली की धरती पर उसका हमको लाब मिलेगा और करोली की नहीं आसपास के दोसा स्वाए मौदुपूर दौलपूर बरतपूर के किसानों को और आम जन को भी यहां हमने देखा है आचार्य जी मैं आपका बहुत तहीं दिल से स्वागत करता हूँ मेरे पास Шब्द कं है अगली बार जब आपका और क्रोली की हज़ारों-पज़ारों-लाखों की जनता आपका अस्वागत करेगी और यह विश्वास ल्याता हूँ कि हम पूरी करोली और आसपास के सभी जुलों की जनता पतंजली के साथ में कंदे से कंदा मिलागा राष्ट बक्त के निर्माण में राष्ट निर्माण में जो आप सायोग कर रहे हैं हम भी आपके साथ में राष्ट निर्माण में आगे बढ़ेंगे और आशा करते हैं कि आ आम पूरे देश में नहीं विदेश में आपके नित्रत में रोशन होगा आप अधरे आपका तहे दिल से आभार्वित करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं जैहिं जैवारत बहुत बहुत सादुवाद माननिय सांसद महदे आप युवा है जनजन के लोग प्रिये हैं आपके भीतर बहुत उर्जा है और निश्चित रूप से यह उर्जा करोली धोलपूर के विकास्व के काम आए ऐसी मेरी मनो कामना है और सीकर राजस्थान का सेखावाटी छेत्र में आता है शेखावाटी छेत्र ऐसे वीरों की भूमी है जहां अनेक परम वीर चक्र प्राप्त करता सैनिकों ने जनम लिया किसानों की भूमी है वो और ऐसे ही किसान परिवार से और स्वामी दयानंद सरस्वती के परम अनुयाई हम सब लोगों के परम सर्देय पुजिनिये सम्मानिये सांसद महोदे स्वामी सुमेदानंद जी सरस्वती को उनके आसीर वचन है तू मैं साधर आमन्तित करता हूँ आज बहुती सोबागे का विशे है कि इस दर्ती पर एक ऐसे कारिये का प्रायरंब करने के लिए है और वो भी विरक्षार ओपन के रूप में क्योंकि यदि प्रियावरन है तो सब कुछ है हम जब कहीं जाते हैं तो छेतर में यही पूछते हैं यहां का जल वायू मारे अनुकूलने पड़ा और जल और वायू को शुद करने की अगर सबसे स्रेश्ट कोई चीज है तो आज दो काम किये हैं एक तो यज्य और दूसरा विरक्षार यह दो इसादिन हैं जो प्रियावरन को ठीक कर सकते हैं आज पूरा विश्व जगत चिंतित है सारे के सारे साइंटिस्ट इस बात के लिए चिंतित हैं कि प्रियावरन का जो वातावन दुशित होता जा रहा है आज ओजोन प्रत के अंदर जो च्छेद हो गए हैं उसकी पूरती कैसे की जा सकती है बंद वो जहां विकास होता है उस विकास के साथ साथ में यदि हमारी सांस्क्रित द्रोवर की रक्षा नहीं की जाती है तो उसका हराश होने का संभावना रहती है और यही प्रिणाम रहा कि लोगों ने इस बात के और ध्यान नहीं दिया विकास की तरह बढ़ चले हम विदेशी चाल पर चले और उसका प्रिणाम ये निकला कि आज़स सारी दुनिया चिंते थी इस बात के लिए अगर यही स्पीड गर्मी की रही तो आने वारे सो साल के बाद में इतना भेंकर गर्मी और यहां पर धूप पड़ेगी कि दर्ती कि रक्षा के लिए कई बार लोग हमसे पूछते हैं मेरे से पूछते हैं इसा बाबाजी को व्यापार करने की जुरूरत क्या है मैं उनसे एक बात कहता हूं स्वामे जी व्यापार नहीं कर रहे व्यापार करता है अपने बच्चों के लिए व्यापार करता है अपने रिसर्च सेंटर नहीं था सेक्टों क्रोड रुपे लगा करके एक रिसर्च सेंटर बनाया गया है मुझे याद है आज से 30 साल पहले अगर किसी ऐलोपेथी डॉक्टर के पास हम जाते थे और आयरवेद की बात करते थे तो उसको दवाई को फैंक देता है पता नहीं कहां से राक की पुड़िया उठा करके लायो लेकिन आज जितने भी ऑस्पिटल हैं सब में डायटी इसने बिठा दिये गए पहले एलोपेथी डॉक्टर के पास जाते थे दुवाई लेने के लिए पूछते थे हमें क्या खाना है तो कैते हैं कुछ भी खाओ लेकिन आज सबसे पहले हमारी डायट क्या हो इसके लिए स्पेस्विस्ट बिठा रखें तो ये आईरवेद का जंड़ा वैदिक संस्कृति का जंड़ा और योग का जंड़ा पूरे विश्व में बुलंद करने वाले अमारे बीच में शद्धे आचारी बाल किसनों स्वामी राम देव जैसे वेक्तितु हैं मैं कई बार मजाग मा का करता हूं स्वामी राम देव जी ने दाईसों देसों का सिरसासन करवा दिया आपने देखा होगा भी योग दिवस के उफसर पर कितने लोगों ने आज अमे आज योग वेद आईरवेद और भारतिय संस्कृति का डंका बजाया है और बंदू हम बाशनों में तो कहा करते थे कि स्वादे सी अपनाओ लेकिन जब तक विकल प्रात में होता है तब तक आदम कैसे अपनाएगा इसलिए स्वामी जी ने बड़ी बड़ी कंपनियों के म काबले में स्वादे सी चीजें उपस्तित कर दी और आज वो लोग अपनी चीज बनाते हैं मैं कई कई बड़ी बड़ी कंपनियों के मालिकों को जानता हूं वो मार्केट में सामान बेचते हैं लेकिन उनके घर में उनके रसोई में जाकर कि आप देखेंगे तो आँ स्वा सब्कर्द पर मैं शद्ध schema स्वागत करता वो विवादन करता हूं कि ईन्हों ने और पुझ्य स्वामीरामद्यों जी अलरी जी मारेज ब्राजस्थान की दर्तिर्थी को भी अपना का रही च्चेतर बनाया हैं वैसे स्वामीजी आचारजी के बारे मैं भी कह रहा था प्रवाकर जी और कई लोग बैठे हैं यहां इंडॉन में आरी समाज का उत्सक्ता नाइंटी थी की बात है तिरानुए की मेरा इक्षिडेंट हो गया था और मेरा इतना बहंकर पीड़ा थी मैं जेपूर से आजगल की तरह से गाड़ियां थे नहीं हम जीप में चलते थे तो जीप में बैठ करके मैं आया अब मुझे इतनी पीड़ा हो गई कि मैं मंच पर नहीं बैठ सकता था मैं आरी अप्रतिंगा राजस्थान का प्रधान होता था तो मैं लेटा वा था आचारी जी आये योग का केंप लगा था यहां पर 93 की बात बता रहा हूं आपको आज से 24 भी साल पे रहे तो आचारी नहीं का स्वामे जी कैसे लेटे हुए हो मैं आचारी बैठ नहीं सकता मुझे दर्द है बंद वह 15 मिनट के एक उपर श्रम है आचारी नहीं मुझे दो गंटे मंच पर बिठा दिया यह करिश्माई व्यक्तित्व हैं और मेरा तो इनका जिन बाईयों ने अगरवार समाज के जिन बंदों ने यह भूमी दान दिये हैं मैं उनका बहुत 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 आभार वेक्त करता हूं कई बार कुस लोगों का अटपटा सा लगा होगा लेकिन जिब यहां विकास की गंगा बहेगी यहां गायरं भाएंगी यहां और सबसे अधिक धन्यवाद करना चाहूंगा कि आपकी बदोलत ही आचाज जी के चरण यहां पड़े हैं परमात्मा करें कि आपका समाज फले फूले और अमेसा समृद्धों धन्यवाद ओम शांति जया भारत बहुत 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 प्रणाम परमपुजे स्वामी जी महाराच आपने बतलाया कि किस तरह से थोड़े से एक्यूप्रेसर के द्वारा परमसरदे आचारे सीरी जी ने आपको दो घंटे तक बिठाय रखा और मैं तो आपसे यह निवेदन करना चाहूंगा कि इनोंने करो 200 गंटे राश्ट्र हित्मे राश्ट्र सेवा में बैठे रहते हैं मैं हमारे रीवा मद्यपृदेश से पदारे हैं एक बहुत ही युवा कवी जिनकी वाणी में मा सरस्वती का निवास है वर्तमान में आप दिल्ली में विरास्ते हैं ऐसे हमारे युवा कवी को मैं बहुत तिसने के साथ बहुत ही आदर के साथ मंच परामंत्रित करता हूं कि मात्रिभूमी को प्रणाम करता हूं आयुरुबेद रूपी अम्रित को इस धराग धाम पे एक बार पुनह लागे देश की दिशा और दसा बदलने बाले पूज्याचारी और मंच पर उपस्थित आप सभी की उपस्थिती को प्रणाम करता हूं और यहां जितने भी लोगी साहवान में इस महायग्य में इक अठा हुए हैं आप सभी को नमन करते हुए सीधा सीधा चार पंतिया पूज्याचार स्री के चरणों में समर्पित करता हूं कि स्वस्त मन में ही स्वस्त आतमा का बास होता पाबन पूनीत ये बिचार लेके आ गए आज महाराज स्री यहां क्यों आए हैं ये भाव आप तक जोड़ना चाहता हूं कि स्वस्त मन में ही स्वस्त आतमा का बास होता पाबन पूनीत ये बिचार लेके आ गए करने समस्या का निदान देखिये स्वयम भारती ये पधती का सार लेके आ गए तो जीबन फसा हुआ था रोग और व्याधियों में पूरू स्वार्थ द्वाराई सुपार लेके आ गए और आप पे गई जो द्रिष्टी तो लगा कि जैसे प्रभु धनवंतरी ही अवतार लेके आ गए और समय का भाव है मैं चार पंकिया उस भाव को एक ऐसा संकल्प जिस संकल्प गे कारण इस देश की दिशा और दशा बदल गई हम सब हमारा सबका आत्म स्वाभिवान पुना चाक्रित हो गया मैं चार पंकिया उस महायक्य के नाम करता हूं कि प्रेम भाई चारे से बुराईया मिटेंगी और बेहिसाब खुसी छोटी छोटी मिल जाएगी साथ मिल के चलो तो उल्जने मिटे तमाम पल में सफलता की चोटी मिल जाएगी आप भी सदेशिवाला भाव अपनाईये तो संसकार की छलक मोटी मिल जाएगी खुद की जरूरते भी पूरी होंगी साथ साथ जाने कितने घरों को रोटी मिल जाएगी देखे पुरे राजस्तान का प्रतिनिदित्व करने वाले कार्यकरता बैठे हैं हमारे भाई रादा कांत का अभिनंदन बहुत जोरदार होना चाहिए और अगले जो कवी मैं बुला रहा हूँ भाई मनवीर मधूर जो की मतूरा से हैं जिनकी वाणी मतूरा के पेड़ों की भंती मीठी है जो मन के वीर हैं तेजस्वी हैं ओजस्वी हैं और इतना आनंद में ही हैं कि एक-एक स्रोता के कानों में मिस्त्री गोल देने वाले ऐसे मनवीर मधूर को मैं सादरा मंतृत करता हूँ आप सबकी परस्तित को प्रणाम करता हूँ परमभूजी आचार जी के सादर चौन्स परश और तमाम महत्मूर जो अजतिये मारे आये हुए हैं उन सबको प्रणाम हमारे अभी सांसत महोदय जी ने बताया था कि ऐसा ऐसा हुआ मैंने उस समय लिखा था एक संथ जब तै कर लेता है प्रण कर लेता है तो प्रकरती को भी झुकना पड़ता है उसे सच करने के लिए उस समय मैंने कहा था जो महरासिर ने एक प्रण लिया था कि नौ माह जीएंगे कर्म योग कुछ करके दिखलाएंगे हम नौ माहजीयें ने कर्म योग कुछ करके दिखलाएंगे हम सत्ता परिवर्तन किये बिना हर द्वार नहीं जाएंगे और वो सच साबित हुआ योग पूरे विश्व में फेलाया सत्ता परिवर्तन हुआ अब सिख्षा परिवर्तन की वारी है और जो पीछे जो परमख धुरी के रुप में खड़े रहते हैं वो हमारे परमपूजी आचारवाल कश्टी महराज जो यहां उपस्तित है मैं तो पंदरे वर्ष पहले यहां करोली नगर पलिका के कविसमिलर में आया था इतना बढ़िया सुना के गया कि बाद में उन्होंने तैकल लिया कि अब नहीं बुलाना पिछले वर्ष हमारे अजया रिवाबूजी ने आदेश दिया तो मैं आ नहीं पाया आज आया हूँ लेकिन एक बात कहता हूँ एहंकार सब्ता में बैठे हुए किसी व्यक्ति को होना नहीं चाहिए एहंकार जब होता है मैंने तब कहा था आज फिर बोल रहा हूँ यह संत परंपरा रिशी परंपरा यह देश रिशी परंपरा को जीने वाला देश है और जो कुछ हो रहा है मैं केवल इतना सा कहना चाहता हूँ कि होंगे वे बादशा अपने पद का गुमांसर पर रखें और करोली वालो आप संत के सामने हैं अगर मेरी अगली पंक्ति ठक से लग जा आपके दिवा दिल पर तो एक बाद तालियों का हुजूम होना चाहिए होंगे वे बादशा अपने पद का गुमांसर पर रखें लेकिन हम हैं अख़र फकीर सिंगासन ठोकर पर रखें लेकिन हम हैं अख़र फकीर सिंगासन ठोकर पर रखें इस एहंकार की चादर का विन्यास बदल भी सकते हैं हमने अगर अंगडाई लेली इतिहास बदल भी सकते हैं कोई कितना ताकत पर हो पर अंदर से हिल जाता है जो मिट्टी से नफरक करता है मिट्टी में मिल जाता है मैं चार पंग्तियां पूझे आचार जी के लिए समर्पित कर रहा हूँ आप तालियों के साथ आववादन कर सकते हैं मैं क्या सोचता हूँ मेरे छोटे भाई रादाकान पांडे ने बहुत अच्छा लिखा लेकिन मैंने क्या सोचा है मैं चार पंग्तियां समर्पित कर रहा हूँ में डिबेदर करता हूँ और ये महत्पूर इसलिए भी है सबसे महत्पूर बात है कि महाराजी जो प्रण कर लेते हैं उसके पीछे जो पूरी ताकत के साथ खड़े रहते हैं अंगद की तरह पैर जमा कर वो आचार श्री हैं जिनकी वज़े से महाराज श्री इतने बड़े-बड़े काम कर जाते हैं मैं चार पंक्तियां पढ़ रहा हूं सुनना और एक एक शब्द एक पंक्ति अगर आपके दिल तक पहुच्छा तो मुझे बताईए कि दाव पे लगा दिया समस्तराश्ट्र के निमित तीर से फकीर की कमान बाल कश्ण जी सुस्तृत चरक धन बंतरी पतंजली से रिशियों पे करते गुमान बाल कश्ण जी कि अभी अन्ता लेखक या कहूं आईरवेदाचारे रखते अकूत दिव्यान बाल कश्ण जी और करोली बालो सब की तालियां आस्मान में लहर जाएं अगली पंक्ति में उप्पा दे रहा हूं ठीक लगेगी मुझे पता है तो आपकी तालियों समी में देखना चाहता है कि शुत अभी अन्ता लेखक या कहूं आईरवेदाचारे रखते अकूत दिव्यान बाल कश्ण जी मह में दिखा दी मा को जिसने समस्त सश्ट ऐसे बाल कश्ण के समान बाल कश्ण जी कि मह में दिखा दी मा को जिसने समस्त सश्ट उनको एक धारामे में बाध नहीं पाता आप पतंजली आईए तो आपकी समझ में आएगा कि कितने बड़े अव्यंता हैं उनकी पुष्टक हैं पड़िये तो समझ में आएगा कितने बड़े लेखक हैं और आयो देल अचार के बारे में तुम्हें टिपड़ी क्या करूँ बहुत सारे ऐसे स्वरुपी हैं जिन्हें मैं भी नहीं जानता जब जब देखता हूं तो आशर में होता हूं लेकिन मैं चार पंगतिया महराश्री को भी समर्भित करना चाहता हूं जिनका आशीरवाद आ जिनकी वज़ेसे अचार जी आज आपर है मैं चार पंगतिया रवधन करता हूं कि दो दिलों में योग जो कराते हैं सिखाते और जीवन चुप के जहाज राम देवाजी रोग और भोग के भवर उसे कराते पार जीवन के स्वास्त के जहाज राम देवजी कि घौरन फुरत के भी दौर में दमक ताजो मानवी अताका एक ताज राम देवाजी गोरन पुरत के भी दोरों में दमकता जो मानवीयता का एक ताज राम देवजी योगेश्वर कश्ण से चली थी जो परमपरा उसी का भरतमान योगे राज राम देवजी जैहन तालियों के गड़डा हट कवी के संबान में रुखने नहीं चाहिए मैं ऐसे महान कवी पर कोई टिपनी तो नहीं कर सकता लेकिन मनवीर के मन में बैठे इस महा कवी को पूरे उपस्तित समस्त कारिय करता हूं कि और से मंच के और से प्रणाम करता हूं उनको साधुवाद देता हूं और ऐसी तेजस्वी वानी ऐसी ओजस्वी वानी जो हम सब के भीतर उर्जा का संचार करती है ऐसे ही एक और कवी मुझे तो अभी बता चला कि आप ब्रह्मचारी भी हैं और माराजी ने ऐसे ही पकड़े हैं ये जिन्सको आपने पहले सुना है वो भी व्रमचारी है तो ऐसे व्रमचारी कवी गजंदर्जी सोलंकी जो की दिल्ली से पदारें अंतर राष्ट्रिय कवी हैं पच्चीस वर्सों से कावे पाट कर रहे हैं और हमारा कोई भी अंदलन हो चाहे चार जून शद्धे आचारशी के चरणों में नमन करता हूं हमारे मनुजारया जी सुमेदनन जी महराज और सभी जो मंच पर आसीन हैं हमारे आरे जी जो मैं ऐसा मानता हूं कि इस आयू में भी और जिस समर्पन के साथ पतंजली और महराशी के साथ उन्होंने सेवा की है वो अपने आप में अनूठा है मैं चाहता हूं उनका भी अविन्होंन होना चाहिए उनके बहुत सारे विशे हो सकते हैं मैं जितना कहूंगा आचारशी के बारे में महराशी के बारे में उतना ही कम दिखाई देता है क्योंकि जो तपस्या जो साधना करके राष्ट के लिए राष्ट को और संस्कृति को संस्कृति को आधार दिया है वह अपने आप में अनूठा है और कुछ पंक्तियों के माध्यम से मैं बाश्रूर करना चाहता हूं राजिस्थान की धर्ति है और इस पर करोली के जो यहां पर लोग है मुझे लगता है आसपास के शित्र के भी राजिस्था के भी लोग होंगे और हिंदुस्तान के जगे से लोग आए होंगे लेकिन राजिस्थान की बलेदानी परंपराओं को दोचंद इसलिए देना चाहता हूं क्योंकि राजपूताना की भावना को दोचंद देना चाहता हूं के चेतक की टापो संग हल्दी घाटी में जोड़ी उस धूल से सजे गगन को नमन है और धर्म संस्कृति स्वाभिमान है दुकी ये गए शूर्ता के पावन हवन को नमन है तो हिंदुस्तानियों के हिर्दियों में जो धदक रही राजिस्थान वाली उस अगन को नमन है और जिसने हल्दी घाटी से दिल्ली तक को तपाया राणा जी प्रताप की तपन को नमन है अभी भी मैं देख रहा हूं कुछ लोगों के हाथ खुले नहीं देखो ताली बजाना स्वास्थे के लिए अच्छा होता है महराज शी कहते हैं आचारे शी कहते हैं बास समझ में आये तब भी ठीक है नहीं भी समझ आया तो ताली जरूर बजानी तेकि ताकि पड़ोसी को होती हैं और आपके मंतक भावनाय पहुंसते हैं तो उसकी प्रतिक्रिया आती है इसलिए एक छंद और देता हूं कि पन्ना थाए पदमिनी और हाडारानी वाले नारियों के पुन्यस्वाभी मान को पड़ाम है मात्रिशक्ति को नमन करता हूं आज कल इस्तिवे से बदली ह होई है आप जानते हैं एक तक कपूर के टीवी सीरियल ने बड़ा गड़वण कि आदेश नहीं सच महीं वह परिक्षा में प्रिशन आ गया कि भगवान राम जी को तो 14 साल का वनवास वा तो उनको तो जाना था लेकिन सीता जी साथ में क्यों गई तो एक लड़की जो एक लड़वर हो रही है आप संसकारों की थाती लेकर यहां पे हैं एक चंद देता हुआ और आपकी संब्रतालियां अबाम पम्हारस रड़ा वाले एक मात्रताण को प्रनाम क्या है यृष्टें वही, नंको प्रनाम करता हैं उनको प्रनाम करता हूं कहा जाता है देश्ष्भक्त बनिये solving जिए कि आपकर प्रनाम क्योंकि पान्नाधाय पदमिनी और हाणरानी वाले नारियों के पुन्य स्वाबी मान को पड़ाम है मात्री भूमी के हितात जो दिया गया था भामान शाह वाले एक मात्रदान को पड़ाम है तो घास वाली रोटियों को खाके भूमी पर सोए प्रभू एक लिंग के दिवान को पड़ाम है और शुरता अवीरता पराक्नम के परयाय आनबान वाले रज़स्थान को प्णाम है कभी परमानु बंब गोरी से दराता हमें अकड दिखाता पल में ही मोड जायेगा कि कभी परमाणू बंब गौरी से डराता हमें अकड दिखाता पल में ही मुड जाएगा और नाग पृत्वी त्रिशूल अगनी ना जाना भूल हाइड्रोजन बॉम्ब काफी फ्यूज जुड जाएगा तो आकाओं के दम पे तो गुबारे से भूलता है पड़े पहले अमेरिका आका था अब चायना उसका आका हो रखा है कि आकाओं के दम अगर पंती पहुंच जाए तो मुझे पता चलना चाहिए कि देश भक्तों की सभा है कि आकाओं के दम पे तो गुबारे से भूलता है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बधाईयां मेरी और यह कहीं न कहीं प्रकल पूरे छेत्र को सुगंधत करें इसी भावना के साथ आपको प्रणाम करता हूं वानिक ब्राम्दव जै भारत जै